हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सर्वेसर फूड लिमिटेड पे। फ्रेंड्स, इस स्टॉक की काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट आई है, साथ ही में इसके हम फंडामेंटल भी जानने वाले हैं कि इसके फंडामेंटल कैसे हों और उस अपडेट से इस पे कैसा इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा वो भी हम डिटेल से समझने वाले हैं। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है, वीडियो को पूरा जरूर देखना। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसका जो करंट प्राइस है वो है 9.84 का और प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में 3.04% की तेज़ी हमें देखने को मिली थी। अगर हम फाइव डेज़ की बात करें तो फाइव डेज़ में 8.49% का रिटर्न इसने अपने इन्वेस्टर को बना के दिया है। वहीं पे वन ईयर में 68.21 का और अगर हम फाइव ईयर की बात करें तो फाइव ईयर में 370% से भी ज़्यादा का रिटर्न अपने इन्वेस्टर को बना के दिया है, जो कि काफ़ी शानदार रिटर्न आप कह सकते हो। अब चलते हैं अपडेट की तरफ। अपडेट को आप बीएसई पे भी जाके चेक कर सकते हो। इसका जो कोड है वो है 543688। यहीं पे अगर हम बात करें इस अपडेट की तो ये अपनी जो Natural Global Foods DMCC की बची हुई जो स्टेक है उसे एक्वायर करने जा रहे हैं। उसके बाद ये इसकी होल ओनर्ड सब्सिडरी कंपनी बन जाएगी, मतलब अब फिर इसके ऊपर पूरा इनका हक हो जाएगा इस कंपनी पे। आप सभी को पता ही है कि जो सर्वेसर फूड लिमिटेड है वो भाई राइस का प्रोडक्शन करता है, मेनली ये जो बासमती राइस है उसका प्रोडक्शन करता है। यहीं पे अगर हम बात करें अब इस अपडेट के ऊपर फिर से, तो ये जो अपडेट है ये अपनी जो बची हुई स्टेक है उसे एक्वायर कर लेंगे तो भाई फुल होली सब्सिडरी कंपनी बन जाएगी। तो यहाँ पे इसके बाद इनकी जो रिवेन्यू है उसमें भी आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी और दिसंबर क्वार्टर तक ये इसको एक्वायर कर लेंगे, जो कि काफ़ी पॉजिटिव वे में आने वाले टाइम में भी आपको इसमें माहौल देखने को मिलने वाला है। आप इसके ऊपर फोकस बना के रख सकते हो। इसकी जो मार्केट कैप है 957 करोड़ की है और यहीं पे अगर हम बात करें इसकी बुक वैल्यू की, बुक वैल्यू है 2.95 की, स्टॉक भी है 47.2 की है, आर ओ सी ई है 11.8% और आर ओ ई है 7.95 का। यहीं पे अगर हम बात करें प्रमोटर की होल्डिंग 54.8% की है। यहीं पे अगर हम बात करें जो क्वार्टर प्रॉफिट वी आर है वो है 68.5% का। अगर हम बात करें कंपनी की ग्रोथ की तो कंपनी की ग्रोथ भी काफ़ी शानदार है। यहीं पे 80.2% के हमें देखने को मिल रही है। कंपनी के पास शानदार वर्किंग कैपिटल है जो कि है 576 करोड़ की। और यहीं पे अगर हम बात करें कंपनी पे डेट, डेट बहुत ही कम है, आप नापात्र भी कह सकते हो, बिकॉज यहाँ पे अगर आप देखोगे 304 करोड़ की है और टोटल एसेट्स कितनी है इनके पास 904 करोड़ की और वर्किंग कैपिटल भी 576 करोड़ की। अगर ये अपने इसको डेट को कम करना चाहें तो चुटकियों में कम कर सकते हैं। ये कंपनी फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बट इन्वेस्टमेंट से पहले प्लीज़ खुद के एनालाइज जरूर करें।